युगो युगो से हो रहा है ने ग्रह नक्षत्रों का सब है खे ब्रह्मान में ग्रह रोज बदलते हैं अपनी चाल आए जानते हैं इस हफ़ते कौन सी राशी होगी माला माला जै शलिदेर प्रिय भर्थ करो बै कुर्वार्पनी आप सभी का स्वागत खर्ती हूँ हमारे शनी पीच मंदिर 38 पटा थारा इस पटेल नगर नगर नई पीज से आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और कंग्राचलेट भी करना चाहती हूँ क्योंकि हमारे चैनल को केवल और केवल आप ही के कारण आज यूट्यूब से एक अवाड प्राफ हुआ है जिसे गुल्डन क्रियेटर्स अवाड के लिए यह जो अवाड है हमारा गुल्डन अवाड है मैं आप सभी लोगों को डिकेट करना चाहती हूँ क्योंकि आपके बिनाई यह संभाफ नहीं था आज मैं आपके सामने उपस्पित हुई हूँ राशी फल के लिए आप में से बहुत से लोग मुझसे रेक्वेस्ट करते हैं गुरुमा हम राशी फल के बारे में जानना चाहते हैं देनी हमारा समय कैसा जाएगा उस पारे में जानना चाहते हैं तो इसलिए मैं आपके लिए आज का राशी फल लेकर की आई हूँ और यह तीन दिन का राशी फल होगा यानि कि आप जान सकते हैं कि अगले तीन दिन आपकी लाइफ में कैसे बीनने वाले यह जो राशी फल है यह चन्रकुणली पर आधारित है जोतिश की गर्णाओं पर आधारित है और साथ में मुझे जो डेविश शक्तियों से संकेत राप्त होते हैं उन सभी पर यह आधारित है उसके अनुसात मैं आपको राशी फल आपके तीन दिनों का बताने चारे हैं साथ ही मैं आपको एक कहानी भी अंध में बताऊंगी इस लिए इस वीडियो को अंध तक देखें अपना राशी फल सुनने के बार उस छोटी सी प्यारी सी कहानी को सुनना आप भूले जो आपके जीवन को बदल के रखते हैं दोसी और राशी फल तो किवल एक बहाना है क्योंकि मैं रोजाना आपसे मुलाकात करना चाहती हूं मैं जानती हूं आप लोग मुझे याद करते हैं आप लोग मेरे संपर्क में रहना चाहते हैं और मैं भी आपको बहुत याद करती हूं इसलिए मैं आपसे जल्दी-जल्दी मिलने के लिए ये तीन दिन का राशी फल आपके लिए लेकर के आई अगर आपने हमारे ये चैनल गुरु रचनी शुषी जी अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप तुरंट ही इससे सब्सक्राइब कर लिए और बेल का आइकन घंटी का आइकन दबाना ना भूले ताकि ऐसे ही अच्छे वीडियो आप तक में लेकर के आसको मैं विज्य लश्मी की एवन दशेरे की आप सभी को हार्दिक बढ़ाई अपदान करती हूं साथ ही रावण ने मर्के समय अपने अंतिम शनों में क्या कहा और लक्ष्मन जी को क्या ज्यान प्रदान किया वो राशीपल के बाद एक कहानी के मांधिम से मैं आपको बताने ज मंदिर का अकाउंट है उसकी अकाउंट डीटेल को देख कर आप मेंसे बहुत से लोग हमारे कारिक्रमों के लिए यग्यों महयक्यों के लिए प्रसाद वितरन जो हर्शनिवार हम करते हैं उसके लिए या गरीब लड़कियों को जो हम education देते हैं उस सब के लिए समय समय पर मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, आपका अभार व्यक्त करती हूँ, और भगवान शरीदेव से प्रार्थना करती हूँ, आप सभी लोगों को सुक, शान्ती, समृती, सौभाग्य, और जीवन में जो भी आप चाहते हैं, वो प्रदान करें, और साथ ही कहना चाहते हूँ, कि आप अपना नाम हमें हवश्य ही भीजें, ताकि आपके नाम से हम पूझा भी कर सकें, चलिए बात करते हैं हम सिंगराशी के, सिंगराशी वालों के लिए साथ, आठ और नौ, ये तीन दिन ओक्टूबर के कैसे जाएंगे, चलिए जानते हैं, ये ती उसे और आपको मानसिक रूप से ऐसा लग सकता है, जिसे आपको बहुत संगर्श का सामना करना पड़ा है, तनाव आपकी काम में आ रहा है, ये समय आपके लिए जो है मिला जुला रहेगा, बहुत समय से किसी व्यक्ति के साथ अगर आपका मन मुटाव चल रहा था, तो उ आप स्टूडेंट है, तो पढ़ाई के मसले में ये समय आपके लिए बहुत उत्तम है, अगर नौकरी पेशा है, नौकरी करते हैं, तो इस समय में आप बहुत कॉन्फिडेंट रहेंगे, आपका कारे करने का एक अलग ही स्टाइल होगा, जिसे देख आपके साथ काम करने आपके वाले जितने भी करमचारी आपके बहुत है, उस समी प्रभावित होंगे, आपका स्वास्थे जो है, वो इस समय अच्छा रहेगा, आपको प्रसंता और उत्सव दोनों की ही समय में प्राप्ती होगी, आप इस समय में कोई उत्सव मनाने के लिए भी जा सकते हैं, जाए वो पारिवारिक हो या समाजी को हो, अगर आप कोई बिजनिस करते हैं, तो इस समय में अपने बिजनिस को ले करके, आप किसी बड़ी या लंबी यात्रा पर जा सकते हैं, वो यात्रा आपके लिए शुप रहेगी, अगर आप स्पोर्ट्स लाइन में हैं, कुछ खे में वो अच्छी रहेगी, अगर आप इंवेस्टमेंट करना चाहते हैं, कोई निवेश करना चाहते हैं, शेर मार्केट इत्यादी में, तो आठ तारिक जो है, आठ ऑक्टूबर ये दिन आपके लिए शुप रहेगा, जितने भी अविवाहित लोग हैं, जिनकी अभी जरूर दें, तो उसे पाकर के सामने वाला आपसे बहुत ही प्रसन हो जाएगा, सिंग राशी वालो, अगर आपको लगता है कि आपका घरेलू जीवन बहुत ही तनाव ग्रस्त हो गया है, आपका जो पस्नल लाइफ है वो अच्छी नहीं चल रहे हैं, तो ऐसी स्थिती में आपके स्क्रीन पर जो नंबर आ रहे हैं हमारे, उन पर आप हमारी हाँ संपर्क करें और अपनी कुंडली के अनुरसार, अपने पुरेम से संबंदित या अपने विवाहित जीवन से संबंदित, प्राण पतिष्ठित एवं मंत्रिसित, राशी रतगरिंग बनवा करके दूर करने के लिए यहां आपकी गुरु मारुपनी उपस्तित है, मैंने अपना जीवन आभी की सेवा में इसी लिए लगाया है, आपके कश्टों के लिवाहित के लिए इसी लिए लगाया है, ताकि आप सरही के कश्टों को में दूर कर सका. मैंने अपनी जीवन में सन्यास धारण किया, अपनी केशों का त्याद किया, बालों का त्याद किया, यह सोच लिया कि मुझे अपनी जीवन में अपना कोई परिवार नहीं चाहिए, विभा नहीं करना, शादी नहीं करनी, बच्चे नहीं करनी, केवल इस लिए ताकि आप सर उद्देश रह गया है हर्वान की कृपा से एक अच्छे घर में हमारा जन हुआ हर्वान ने बहुत अच्छा पढ़ाया लिखाया एंबीए भी किया लेकिन फिर भी मनुष्य के दुख मुझसे देखे नहीं जा इसलिए मैं आप सभी की सहायता के लिए इस कारे में आई और म पिछले कई वर्षों से हमारी ये संस्था शनी बीट मंदिर नई दिली यूटिव पर ही लेखेंगे तो दस साल से हम यहां पर यूटिव पर अवेलेबल हैं तीस साल पुराना ये खरीदी हुई गुरुजी की जगे है जहां उन्होंने मंदिर स्थापित किया है यहां सेपोनी दुनिया की नचाली कितने लाखों लोगों को हम साहिता बदान कर चुके है अगर आप भी अपने जीवन में किसी भी प्रकार का कोई कष्ट जैसे मैंने आपको बताया उससे जूज रहे हैं तो आप विल्कुल भी खबराएं आपके कष्ट अगर है तो उसका निवारन भी इश्वर में जरूर लिखा है आपके स्क्रीन पर जो भी नंबर्स आ रहे हैं आप उनमें से किसी पर भी डायल करिए वहां एक अपॉइंटमेंट मुझ से गुरुजी या स्वामी ची से बुगराएं और हम आपके इस समस्या का विश्वेशन करेंगे आपकी जरम कुणली के मादियों से जिसकी जरम कुणली नहीं है उसके चेहरे के बात्यम से हम आपकी समस्याओं का निवारण करेंगे लेकिन इस सेवा को लेने के लिए एक पूटी सीपीस हम लोग चार्ज करते हैं क्योंकि यह जो संस्था है इसे हमने चलाना है और बढ़ाना भी है आज अगर हम कुछ लोगों की साहिता कर सकते हैं तो हम चाहते आने वाले समय में हम लाख परों लोगों की साहिता कर सकते हैं क्योंकि आज जितनी हमारी सामत्ते ह जितना भी हमारे पास इखर्टा होता है वो हम अच्छे कारूम में लगाते हैं जैसे कि हम यग के महायकियों का आयोजन करते हैं समय समय पर हम करीबों के बीच में अन्दान करते हैं और हर शनिवार और मंदलवार को परशान विजरेंट दिया जाता है लगभाग आच नौ साल हो नहीं है तरीब लड़कियों को हम लोग फ्री कंप्यूटर एजुकेशन देते हैं वह भी कोई सिंपल एजुकेशन नहीं देते ऐसा कंप्यूटर का एजुकेशन देते हैं जिसके मंदली मेटिया रेव डिजाइनिंग इत्यादी सिखाया जाता है ताकि या तो वह अपना कोई बिजनिस खड़ा कर सके वह अपने पैरों पे खड़ी हो सके और एक अच्छी नौकरी पा सके उसके लिए मैं उन्हें पिछले आच-दस सालों से ट्रेंड कर रही हूँ उस कंप्यूटर सेंटर को चलाने के लिए उस बच्चियों को स्कॉलर्शिप भी दी जाती है ताकि उनका आने जाने का जो खर्च है वो भी उनके माबाब जो अपोर नहीं कर पारे उनके उपर लोडना पड़े तो उसके लिए प्रियोग किया जाता है तो इस सेंटर को भी हम बढ़ा करना चाहते हैं तो उसके लिए भी फीस प्रियोग ली जाती है और इसके साथ ही मैं यह चाहती हूँ कि दिल्ली में ही एक ऐसा नगरे शांती पीट हो एक शक्तिस धलगों मैं बनाना चाहते हूँ जहां पर सभी हर्म के लोग समी जाकी के लोग पूरे विश्व के साथ हर्म के लोग वहां आए और आकर की अपने कश्टों का निवारन प्राफ्ट कर सके यही मेरी इच्छा है उस सब के लिए हम अपनी संस्था के मार्धियम से यह सब धनेखटा कर रहे हैं यूँकि दिल्ली तो आप जानते हैं बहुत महगा शहर है और प्रॉपर्टी भी यहां बहुत महगी है तो उस सब को बनाने के लिए एक आश्रम को यहां बनाने के लिए एक बड़े स्थान को लेने के लिए और उसे ऐसे मंदिर को बनाने के लिए जहां सब को आने के माध्यम से राहत मिलें ये peace रखे हुई है ताकि इस peace के माध्यम से हम इन सब कारे को पूर कर से हर शुक्रवार भी यही प्रात्वा करती हो यह कि करती हूँ सभी followers के लिए सभी भक्तों के लिए जिनका नाम मुझे याद रहता है उनके नाम के साथ जिनका नाम नहीं याद रहता है तो केवल भावनाओं के साथ उनके लिए भी प्रात्ना करती हूँ जहां भी आप बैठे हो जिसमें विश्व के कोने में हो मेरी प्रात्ना आप तक ज़रूर पहुंचे इश्वर और सभी नब रह देता आपर जिए प्रात्ना करती हूँ हर शुक्रवाद आपके लेरा जीनन तो आपी का है आपी के नाम है और पूरा जीनन को वारुकमनी आपी के सेवा में लगी रहेंगे जैशनिदेव प्रेभक्त करों विजय देश्मी का पावन पर आ रहा है देशेरा आ गया है और हम सभी लोग रावन देहन करते हैं और सभी प्रभु श्री राम की जीत का जैशन भी बनाते हैं लेकिन मरते हुए प्रभु श्री राम और रावन का क्या समवाद हुआ क्या आप जानते हैं आज एक कहानी के माध्यम से मैं वही आपको बताने वाली हूँ और एक गहरी शिक्षा क्योंकि हम सब जानते हैं भगवान श्री राम विजय हुए इस युद्ध में ये भी एक धर्म का युद्ध था मैं आपको रोजाना ही गीता की सत्संग बता रही हूँ लेकिन प्रभू रावन अपनी मृत्य शहिया पर लेटा था अंतिम सांसे ले रहा था तब प्रभूर श्री राम ने लक्षमन से कहा हे लक्षमन रावन ज्यानी है इससे तुम कुछ ज्यान प्राप्त करो तो लक्षमन जाकर के रावन के सर के पास खड़े हो गए तो भगवान श्री राम उस समय उनको टाटा और कहा कि क्या तुम जानते नहीं ज्यान चर्णों के पास आके लिया जाता है। लक्ष्मन अब रावन की चर्णों के पास आए और आकर के उनसे पूछा कि आप मुझे कुछ ज्यान प्रदान करें। तो रावन ने ज्यान तो दिया ही लेकिन साथ में एक प्रश्ण पूछा है कि मुझे इस बात का उत्तर दीजिये श्री राम कि मैं कुल में आप से श्रिष्ट। पंडित थे तो वो कहते हैं ज्यान में भी मैं तुमसे आगे। सेना में भी तुमसे इतना आगे। क्योंकि रावन के पास भी बहुत विशाल सेना थी और प्रभु श्री राम के पास तो वानर सेना थी। मैं भक्ती में भी तुम से श्रिष्ट, दोनों ही श्री राम और रावन, दोनों ही शिव भक्त थे, और रावन को तो कई वर्दान भी प्राप्त थे, जिसमें से एक उनके दशानन होने का, यानि दस सर होने का वर्दान था, यानि नौ जीवन दान उनको प्राप्त थे, तो इतना सब होने के बाद भी, हे श्री राम मुझे ये बताईए, मैं तुमसे हार कैसे गया, तो प्रभु श्री राम ने किवल एक ही उत्तर दिया है, हे रावण, तु चरित्रहीन, मैं चरित्रवान, हमारे जीतने का किवल यही एक कारण है, और यही सबसे बड़ा कारण है तो आप सभी रावण का देहन करते हैं, और प्रभु श्री राम को याद भी करते हैं, लेकिन उनकी चरित्र का अनुसर नहीं करते हैं, आप ज़रा सा भी चरित्र पर ध्यान नहीं देते हैं, कोई भी व्यक्ति जीवन में यदि कुछ पाना चाहता है, सक्सेस्फुल होना चाहता है तो इस बात को हमेशा याद रखना तुम्हारा चरित्र तुम्हारा कैरेक्टर अच्छा होना चाहिए अगर मन में तुम्हारे चलकपट है अगर मन में तुम्हारे सच्चाई नहीं है दूसरों के प्रती अच्छी भावना नहीं है दूसरों को धोका देने की इच् इस बात को हमेशा याद रखना, अगर तुम्हारा चरित्र अच्छा है, तो माता लक्ष्मी तुम्हारे आबास करेगी, अनिता उटकर के तुम्हारे यहां से वो चली जाएगी, आई हुई लक्ष्मी भी तुम्हारा साथ नहीं देगी। इसलिए इस बात को सदा याद रखना, जीवन के इस युद्ध में अगर विजय होना है, पराजित नहीं होना, तो अपने कैरेक्टर पर, अपने चरित्र पर ध्यान दो, स्वैम अच्छे बनो, अच्छे काम करो, अच्छे कृत्त करो, तो अपने आप ही जीवन में तुम्हे इसके साथ ही आप में से बहुत से लोग मुझसे प्रशन करते हैं कि गुरुमा, हम असली राशी के रतन कहां से लें, ये आप हमें बताएं, तो जो भी व्यक्ति हमारे यहां से ना ले करके, स्वैम ही राशी के रतन लेना चाहते हैं, और उनको अंगूठी में बनवा के अपने आप धारन करना चाहते हैं, उनके लिए असली जैम रिंग्स, राशी रतन रिंग्स कहां से मिलें, उसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है, उन रतनों को आप महां से खरीद सकते हैं, 100% जैन्विन वो रतन हैं, और खरीद के आप उसमें अंगूठी अपने डिजाइन के हिसाब से बनवा के उसे मंत्र सिद्गर की धारन करें, जै श्री राम, जै शनी देर, हमारे वीदों, पुरान, धर्म ग्रंथों और योधिय शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अध झारित से बनवाद करें पिद्धा 55 C C P 5